Hello everyone and welcome back to my channel Drxwellness. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं acne यानी मुहासों के बारे में कि हमें ये क्यों होता है और हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं। और इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो। चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइज़ अगर हम बात करें acne की, तो इससे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि हमारी स्किन का स्ट्रक्चर कैसा है। तो गाइज़ अगर हम अपनी स्किन के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो इसमें जहाँ से हमारे हेयर की ग्रोथ होती है वहीं पर डीप डाउन प्रेजेंट होता है हमारा सेबेशियस ग्लैंड, यानी कि हमारी वसामय ग्रंथि। और इस ग्रंथि, इस ग्लैंड में से निकलता है सीबम, जो कि एक ऑयली लिक्विड जैसा होता है, जो कि हमारी स्किन को नेचुरली मॉइस्चर प्रोवाइड करता है और ड्राइनेस से बचाता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि ये इतना ज़्यादा सिक्रीशन इसका बढ़ जाता है जिसके कारण जो हमारे पोर्स होते हैं स्किन के वो क्लॉग होना चालू हो जाते हैं, ब्लॉक होना चालू हो जाते हैं और ब्लॉक होने के बाद वो कुछ इस टाइप के फॉर्म में कन्वर्ट होने लगता है, कभी ब्लैक हेड्स तो कभी वाइट हेड्स। एंड अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो और इन्फ्लेमेशन भी हो उसके साथ में, यानी कि रेडनेस और सूजन, तो उस पर्टिकुलर एरिया में हो जाता है acne और pimples. तो इस बात से हम ये समझ आता है कि ये जो ऑयल है इसका बढ़ना ही हमारे acne का कारण है। अगर ये नॉर्मल रेंज में है तब तो ये हमारी स्किन को मॉइस्चर प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन अगर ये बढ़ जाए तो दिक्कत है। तो आइए अब जानता है कुछ कारण कि इसके बढ़ने के, कि ये बढ़ता क्यों है आखिरकार। तो सबसे पहला जो कारण है वो है हमारे सेक्स हार्मोन्स की वजह से। मेल्स में होता है टेस्टोस्टेरोन और फीमेल्स में होता है एस्ट्रोजन। तो जब हम ग्यारह बारह साल के होते हैं, मतलब कि जब हमारी जवानी एकदम बिल्कुल होने में ही आती है, तो प्यूबर्टी जिसे हम कहते हैं, हमारे शरीर के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस होते हैं, शरीर में डेवलपमेंट होता है। तो उसी चेंजेस और डेवलपमेंट में एक जो चेंज होता है वो होता है हमारी सीबेशियस ग्लैंड के सिक्रेशंस का बढ़ना, जिसके कारण ये जो ऑयल का सिक्रेशन है वो बढ़ने लग जाता है। तो ज़्यादातर केसेस में तो ये जो लेवल्स है इसके ऑयल के वो सिक्स मंथ्स या एक साल के अंदर नॉर्मल लेवल्स पे आ जाता है। पर किसी किसी को ये acne की समस्या इवन पंद्रह साल के हो या बीस साल के हो या पच्चीस साल के हो तब तक तब तक भी चलती रहती है। तो उन केसेस में जब डॉक्टर्स ने रिसर्च करी तो ये पाया कि लीवर में एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसे सेक्स हार्मोन बाइंडिंग ग्लोबुलिन कहता है, यानी कि शॉर्ट में एस एच बी जी, जो कि इन हार्मोन्स के रिलीज को कंट्रोल में रखता है। पर जब इस प्रोटीन की कमी होने लगे तो ये जो सेक्रीशंस होते हैं वो कहीं ना कहीं फ्लक्चुएट होने लगता है, बढ़ने लगता है। तो इसे कंट्रोल करने के लिए हमें लीवर हेल्थ पर ध्यान देना काफ़ी ज़रूरी है। और लीवर को कैसे मजबूत रखा जाए, इसे कैसे स्वस्थ रखा जाए, इसका वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ। अगर आपको देखना हो तो आप ऊपर के बटन में क्लिक करके इसे देख सकते हैं। Then second reason ये है हमारा इंसुलिन रेजिस्टेंस। अक्सर देखा गया है कि टीनेजर्स काफ़ी ज़्यादा स्नैक्स और जंक फूड्स खाते हैं जिनमें होती है हाई अमाउंट्स ऑफ शुगर और पाम ऑयल। तो जब हम ये चीज़ें खाते हैं तो हमारे शरीर में जो इंसुलिन की सेंसिटिविटी होती है वो कहीं ना कहीं कम होती रहती है, जो कि शुगर और कार्बोहाइड्रेट्स को मेटाबोलाइज करने में दिक्कत आने लगती है फिर, और इसके फलस्वरूप ज़्यादा मात्रा में शुगर्स हमारे ब्लड में प्रेजेंट हो जाती है, जो कि फिर हमारे शरीर में इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन को बढ़ाता है। और फीमेल्स के केस में भी ये देखा गया है कि जिनको पी सी ओ एस यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम होता है उनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है और डायबिटिक होने के लक्षण भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और अगेन पी सी ओ एस होने के पी सी ओ एस होने के कारण जो नॉर्मल लेवल्स होते हैं हार्मोन्स के, एस्ट्रोजन के और टेस्टोस्टेरोन के, वो राइज होने लगता है और acne की समस्या अगेन बढ़ जाती है। Then third reason है हमारा स्ट्रेस। स्ट्रेस के कारण कॉर्टिसोल लेवल्स काफ़ी बढ़ जाता है, जिसके कारण अगेन हमारा मेटाबॉलिज्म पुअर हो जाता है और हमारे हार्मोनल लेवल्स राइज होने लगता है। बॉडी ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन प्रोड्यूस करती है ऐसी सिचुएशंस में, जिसके कारण अगेन हमारे ये सेबेशियस ग्लैंड्स के सिक्रीशंस बढ़ जाता है। तो अब इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो गाइस, जब भी आपको acne हो तो आप उसको पॉप नहीं करें, यानी कि उसको मतलब दबाए नहीं, तोड़े फोड़े नहीं, और स्क्रब बहुत ज़्यादा ना करें। उससे होगा क्या कि इसका जो इन्फेक्शन है वो और बढ़ेगा और मार्क्स पड़ जाएंगे, जो कि ट्रीट करने में और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। और आपको अगर acne बहुत ज़्यादा है तो आप आइसोट्रेटिनोइन होती है एक ड्रग जो कि डॉक्टर्स यूजुअली रिकमेंड करता है, उसे आप ले सकते हैं, जो कि टेम्परेरीली आपके ऑयली सिक्रीशंस को रोक कर देगा। लेकिन लॉन्ग टर्म चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है उनमें आता है शुगरी फूड्स को अवॉइड करना, कार्बोहाइड्रेट्स को काफ़ी लिमिटेड रखना, डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे दूध में आजकल काफ़ी अडल्ट्रेशन बढ़ गया है, जिसके कारण उसमें काफ़ी ज़्यादा एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ गई है, तो आप उसे भी कोशिश करें कि अवॉइड ही करें या कम से कम उसका रखें कंजम्पशन अगर आपको acne बहुत ज़्यादा होता है तो। अपनी डाइट में आप एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे कि विटामिन सी, विटामिन ई को ऐड करें। विटामिन ई के कैप्सूल्स आते हैं मार्केट में, जिसको आप ब्रेक करके उसमें से जो ऑयल आता है उसको आप डायरेक्टली अपने स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा विटामिन ए और जिंक लें। जिंक बेसिकली विटामिन ए के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है और विटामिन ए आपकी स्किन की हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और मेल्स में स्पेशली टेस्टोस्टेरोन को डी एच टी यानी कि डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन में कन्वर्ट होने से रोकता है, जो कि अगेन आपको स्किन प्रॉब्लम से बचाता है। तो गाइज़, ये कुछ टिप्स थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा एंड अगर पसंद आया ये वीडियो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ, और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आए तो उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.